हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है DNA, chromosome, Gene और allele के बीच का डिफरेंस। फर्स्ट स्टार्ट करते हैं DNA से। DNA stands for deoxyribonucleic acid. पहले तो इसका मतलब देखते हैं। राइबो, राइबोज नाम की शुगर है, वो शुगर पांच कार्बन वाली है, इसलिए उसको क्या बोला जाता है, पेंटोज शुगर कहा जाता है। तो यहाँ पे राइबोज क्या है, राइबोज मतलब पेंटोज शुगर। डीऑक्सीराइबोज क्यों कहा है उसको, क्योंकि ये जो पांच कार्बन वाली ये शुगर है उसमें सेकंड पोजीशन पे यहाँ पे एक ऑक्सीजन की कमी है, उसकी वजह से उसको क्या कहा गया, डीऑक्सीराइबोज। नेक्स्ट न्यूक्लिक एसिड। तो न्यूक्लिक का मतलब क्या है कि वो न्यूक्लियस के अंदर डिस्कवर हुआ है, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है। एसिड क्योंकि वो उस नेचर में कैसा है, एसिडिक है। क्यों एसिडिक है, क्योंकि उसके अंदर फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है। तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड से क्या समझ आया, राइबोज शुगर प्रेजेंट होगी जिसके सेकंड कार्बन पे ऑक्सीजन की कमी होगी, न्यूक्लियस के अंदर डिस्कवर हुआ है, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है ये मटेरियल, और वो नेचर में एसिडिक है क्योंकि उसके अंदर फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है। अब DNA का अगर हम स्ट्रक्चर देखने जाए तो DNA किसका बना हुआ है, pentose sugar, nitrogenous base plus phosphate group. यहाँ पे नाइट्रोजिनस बेस क्या है, नाइट्रोजन का बना हुआ एक स्ट्रक्चर है, ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर है, ठीक है। पेंटोज शुगर, नाइट्रोजिनस बेस और फॉस्फेट ग्रुप। अब ये पूरा नाइट्रोजिनस बेस क्या है उसके लिए एक पूरा अलग से वीडियो है DNA के ऊपर, ठीक है। अब पेंटोज शुगर, नाइट्रोजिनस बेस और फॉस्फेट ग्रुप की अरेंजमेंट कैसी होती है, तो ये शुगर है, शुगर लाइन में ऐसे अरेंज होती है, ये शुगर सारी, और ये शुगर जो है वो एक दूसरे से फॉस्फेट ग्रुप से जुड़ी रहती है। दूसरी साइड भी सेम है, ये शुगर है वो फॉस्फेट ग्रुप से जुड़ी रहती है, और इस साइड शुगर नाइट्रोजिनस बेस से जुड़ी होती है। ये ए टी सी जी क्या है, नाइट्रोजिनस बेस है। और सी हमेशा किससे जुड़ता है, जी से। जी हमेशा किससे जुड़ता है, सी से। ए हमेशा टी से जुड़ता है और टी हमेशा किससे जुड़ता है, ए से जुड़ता है, क्योंकि नाइट्रोजिनस बेस पे DNA में टोटल चार है, ए टी सी जी। ये ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर्स है पूरे नाइट्रोजिनस बेस, नाइट्रोजन वाले ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर है। अब ये जो है ये एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ते हैं, तो ऐसा पूरा DNA का स्ट्रक्चर होता है। कैसा, शुगर होती है लाइन में सारी, वो एक दूसरे से फॉस्फेट ग्रुप से जुड़ी होती है, दूसरी साइड शुगर के नाइट्रोजिनस बेस प्रेजेंट होती है, वो दूसरी जो सामने शुगर है उसकी नाइट्रोजिनस बेस के साथ ऐसे जुड़ी होती है, और ये जो पूरा लंबा स्ट्रक्चर बनता है ऐसे, वो हेलिकल कर देता है, अपने आप को हेलिक्स में कन्वर्ट कर देता है ऐसे।
और पूरा DNA का स्ट्रक्चर बन जाता है। जो DNA है उसकी लेंथ कितनी है? 2.2 मीटर है। ओके, नेक्स्ट है Chromosome क्या है। तो जो ह्यूमन बॉडी के अंदर जो DNA है उसकी लेंथ कितनी है? अप्रोक्स 2.2 मीटर लंबा DNA प्रेजेंट है। अब इतना बड़ा DNA सेल के न्यूक्लियस, इतने छोटे से न्यूक्लियस के अंदर उसको अरेंज करना है, तो ये बहुत मुश्किल चीज़ है कि 2.2 मीटर लंबी चीज़ को इतने छोटू से न्यूक्लियस के अंदर अरेंज करना है। तो कैसे अरेंज करेंगे? मोस्ट इम्पोर्टेंट है DNA जो है वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। उसका चार्ज कौन सा है? नेगेटिव चार्ज है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है। अब ये जो DNA नेगेटिवली चार्ज है, प्लस यहाँ पे एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसका नाम है हिस्टोन प्रोटीन। ये जो हिस्टोन प्रोटीन है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है। तो ये DNA नेगेटिव चार्ज वाला है, ये प्रोटीन पॉजिटिव चार्ज वाला है। तो ये जो प्रोटीन है ये DNA उससे अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव दोनों के बीच में अट्रैक्शन होगा। और ये जो हिस्टोन प्रोटीन है उसके आसपास DNA से रैप कर देगा और उसकी वजह से थोड़ी सी जगह में DNA आ जाएगा। तो बहुत सारे ऐसे हिस्टोन होंगे, सबके आसपास DNA ऐसे रैप कर देगा। तो देखो ये एक हिस्टोन उसके आसपास ऐसे DNA ने रैप कर दिया, ये दूसरा हिस्टोन उसके सराउंडिंग में DNA है, तीसरा हिस्टोन उसके सराउंडिंग, ऐसे बहुत सारे बनते हैं जिसको क्या कहा जाता है? क्रोमेटीन कहा जाता है। तो फर्स्ट DNA अप्रोक्स 2.2 मीटर लंबा है जो कि नेगेटिवली चार्ज है, उसको हमको न्यूक्लियस के अंदर फिक्स करना है। तो उसके लिए एक प्रोटीन है जो कि हिस्टोन प्रोटीन है जो पॉजिटिवली चार्ज्ड है। DNA इस हिस्टोन प्रोटीन की सराउंडिंग में रैप कर देगा। तो जो हिस्टोन प्रोटीन के आसपास DNA ने रैप कर दिया तो हिस्टोन प्लस DNA क्या बन गया? न्यूक्लियोसोम। तो ये एक स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है? न्यूक्लियोसोम। ये दूसरा न्यूक्लियोसोम। ये सारे न्यूक्लियोसोम अरेंज होंगे और पूरा क्रोमेटिन का स्ट्रक्चर बनाएंगे। और हाईली कंडेंस, और कंडेंस कर रही हूँ और बहुत नजदीक नजदीक ये बैठे है और बहुत हाईली कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर है, तब उसको कहा जाता है Chromosome. ये एक स्टोरी हुई, ठीक है। ओके, ये एक सेल है। ये जो सेल है वो डिवाइड करके दो सेल बना रहा है सेल डिवीजन से। तो समझो ये सेल है उसके अंदर खुद का जेनेटिक मटेरियल होगा, उसको डिवाइड करके दो सेल बनाने हैं तो दो जेनेटिक मटेरियल चाहिए ना, दो पूरे DNA चाहिए ना, क्योंकि एक को ये मिल जाएगा दूसरे के लिए चाहिए ना, तो इसकी क्या बनानी पड़ेगी, कॉपी बनानी पड़ेगी, तभी तो दोनों सेल्स को जेनेटिक मटेरियल मिलेगा ना। तो यहाँ पे एक जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है, DNA का पूरा स्ट्रक्चर यहाँ पे प्रेजेंट है। तो अब ये सेल क्या करेगा, ये सेल डिवीजन करना चाहता है, तो इसको पहले तो अपना जेनेटिक मटेरियल डबल करना पड़ेगा, तो DNA डबल करना पड़ेगा। तो ये न्यूक्लियस के अंदर एक DNA प्रेजेंट था पूरा, अब ये उसको डबल करके दो को फिक्स करना है। अभी यहाँ पे Chromosome का फॉर्मेशन होगा, क्यों? क्योंकि दो DNA पूरे डबल स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसको यहाँ पे फिक्स करना है। तो ये जो स्ट्रक्चर क्रोमेटिन वाले जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, जो ऐसे कंडेंस स्ट्रक्चर है, वो और हाईली कंडेंस हो जाएँगे और Chromosome का फॉर्मेशन करेंगे। तो वापस से DNA है वो प्रोटीन से रैप करता है, हिस्टोन प्रोटीन से न्यूक्लियोसोम बनाता है। ये ऐसे बहुत सारे न्यूक्लियोसोम साथ में जुड़ते हैं और कंडेंस रहते हैं, जिसको क्रोमेटिन कहा जाता है। और कंडेंसेशन होना और हाईली कॉम्प्लेक्स बनना, हाईली कंडेंस बनना, तो फिर उसको क्या कहा जाता है, Chromosome कहा जाता है। ओके, अब देखते हैं कि Gene क्या होता है। तो ये मान लो Chromosome है, ये जो Chromosome है वो किसका बना है, तो Chromosome हिस्टोन प्रोटीन और उसको रैप करके DNA प्रेजेंट होता है, हिस्टोन प्रोटीन उसको रैप करके DNA प्रेजेंट होता है। ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर हाईली कॉम्पैक्ट होते हैं, तब क्या बनाते हैं, Chromosome बनाते हैं। तो Chromosome क्या है, हाईली कंडेंस स्ट्रक्चर है किसका, हिस्टोन प्रोटीन और DNA के। तो ये कंडेंस स्ट्रक्चर्स को क्या बोला जाता है, Chromosome कहा जाता है। फॉर एग्जांपल ये Chromosome है, अगर इसको मैं यहाँ से ऐसे पूरा निकालूं तो क्या निकलेगा, पूरा ही DNA निकलेगा। तो DNA और हिस्टोन प्रोटीन ही था ना। तो ये जो DNA है उसका मैंने थोड़ा सा पोर्शन दिखाया। तो ये जो DNA है ये इसमें से निकाला हुआ DNA है। ये जो DNA है उसके अंदर इंफॉर्मेशन लिखी होती है, क्योंकि DNA है उसके अंदर नाइट्रोजनस बेस होती है ना, ए टी सी जी ऐसे। तो फॉर एग्जांपल ये नाइट्रोजनस बेस है, वही एक टाइप की क्या है, इंफॉर्मेशन है। इसी इंफॉर्मेशन को देख के प्रोटीन बनाया जाता है कि ये जो इंफॉर्मेशन लिखी है उसके अकॉर्डिंग अमाइनो एसिड्स को जोड़ा जाता है और क्या बनाया जाता है, प्रोटीन बनाया जाता है। तो पूरे DNA में इंफॉर्मेशन लिखी होगी, ऐसे नाइट्रोजनस बेस होगी ए टी सी जी, और उसको पढ़ पढ़ के ही, उसको देख के ही क्या बनाया जाता है, अमाइनो एसिड्स को जोड़ा जाता है कि कौन से अमाइनो एसिड के बाद क्या जुड़ेगा। और बहुत सारे अमाइनो एसिड्स को जोड़ के क्या बनाया जाता है, प्रोटीन बनाया जाता है। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये Chromosome है, Chromosome के इस एरिया में जो DNA है, इस एरिया के DNA में जो भी कुछ इंफॉर्मेशन लिखी है वो रिस्पॉन्सिबल है आई कलर देने के लिए। यहाँ पे एग्जाम्पल दे रही हूँ, यहाँ पे इस लोकेशन पे जो DNA प्रेजेंट है उसके अंदर जो इंफॉर्मेशन है वो रिस्पॉन्सिबल है ऐसा प्रोटीन बनाने के लिए जो कि क्या है, इंसुलिन है। ठीक है, तो इंसुलिन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। फॉर एग्जांपल ये आई कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये पोर्शंस जिसको क्या कहा जाता है, जीन कहा जाता है। तो जीन क्या है, तो DNA के सेगमेंट्स है जहां पे एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन लिखी है उससे ही प्रोटीन बनाया जाता है और स्पेसिफिक लोकेशन पे स्पेसिफिक जीन प्रेजेंट होता है। फॉर एग्जांपल ये जो एरिया है, ये एरिया के अंदर जो जीन प्रेजेंट है जो कि आई कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये जो एरिया है, ये सेगमेंट है, ये जीन है वो इंसुलिन बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। फॉर एग्जाम्पल इस एरिया के अंदर कोई है वो क्या कर रहा है कि वो हेयर का कलर डिसाइड कर रहा है। तो हेयर के कलर बनाने के लिए जो प्रोटीन रिस्पॉन्सिबल है उसकी इंफॉर्मेशन इधर लिखी है। तो जीन क्या हुआ, तो जीन जो है वो DNA के सीक्वेंस से बना हुआ है जो कि फंडामेंटल यूनिट है हेरिडिटी का, और जीन जो है वो प्रोटीन बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। स्पेसिफिक लोकेशन पे स्पेसिफिक जीन्स प्रेजेंट होते हैं। जीन मतलब क्या, फॉर एग्जांपल ये आई कलर का जीन है कि आई का कलर कौन सा होगा। फॉर एग्जांपल ये इंसुलिन बनाने का जीन है। फॉर एग्जांपल है हेयर के कलर का जीन है, हाइट का जीन है। तो ऐसे अलग अलग जीन्स होते हैं। तो जीन्स क्या है, एक स्पेस Chromosome की स्पेसिफिक लोकेशन पे जो DNA है उसका सीक्वेंस जिसमें से प्रोटीन बनाया जाता है और जिसका जीन है वो प्रोटीन उसमें से बनता है। ह्यूमन के अंदर 23 पेयर ऑफ Chromosome है, ऐसे 23 पेयर है, ठीक है। और टोटल ऐसे देखने जाए तो रफली 19,000 जीन्स प्रेजेंट है। जैसे मैंने 1 2 3 जीन्स समझाए, वैसे अराउंड कितने 19,000 जीन्स है टोटल 23 पेयर्स के होके। ओके, अब लास्ट है अलील। अलील क्या है, तो जीन के ऑप्शंस को क्या कहा जाता है, अलील कहा जाता है। जीन के ऑप्शंस को या जीन के जो वर्जन्स है उसको क्या कहा जाता है, अलील कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल ये कोई एक इंसान है, उसका ये एक Chromosome है।
अब उसके अंदर देखा जाए कि आई कलर का जो जीन है उसके दो ऑप्शन है, ग्रीन आई और ब्राउन आई। तो इसमें से जो डोमिनेंट होगा वो दिखेगी। फॉर एग्जांपल इस इंसान की आई कौन से कलर की है? ब्राउन कलर की है। बट उसके जीन के अंदर कितने ऑप्शन है? दो ऑप्शन है, ग्रीन आई और ब्राउन आई। ऐसा क्यों दो ऑप्शन क्यों? क्योंकि जीन्स जो है वो मदर से और फादर से इनहेरिट होते हैं। तो आधी इंफॉर्मेशन मदर से आती है और आधी इंफॉर्मेशन फादर से आती है। फॉर एग्जाम्पल ये मदर है, मदर के पास आई कलर के दो ऑप्शन है, ब्लैक आई और ग्रीन आई, जबकि फादर के पास दो ऑप्शन है, ब्लू आई और ब्राउन आई। अब मदर से रैंडमली कोई एक ऑप्शन बच्चे के अंदर पास होगा, तो फॉर एग्जांपल मदर से ग्रीन आई का ऑप्शन पास हुआ और फादर से जो है वो ब्राउन आई का ऑप्शन पास हुआ, तो दोनों की इंफॉर्मेशन आई ना हाफ हाफ। इसीलिए हर एक जीन के कैसे ऑप्शन होते हैं? दो ऑप्शन होते हैं। Each person has two allele for each gene. एक जीन के दो ऑप्शन, जिसको क्या कहा जाता है? अलील कहा जाता है। तो आई कलर के यहाँ पे दो अलील है, एक तो ग्रीन आई और ब्राउन आई। तो हर एक के लिए कितने ऑप्शन होते हैं? दो ऑप्शन होते हैं। ओके, तो इसका मतलब है ये जो है वो आई कलर का जीन है, मतलब इस लोकेशन पे आई कलर का जीन प्रेजेंट है और जो आई कलर का जीन है उसके अंदर दो अलील्स होंगे, या तो ग्रीन आई का या तो ब्राउन आई का, ऐसे दो अलील प्रेजेंट है। तो इसका मतलब है हर एक लोकेशन मतलब कि जीन, फॉर एग्जांपल ये हाइट का जीन है, ये आई कलर का जीन है, और ये जो जीन है उसके अंदर जो दो ऑप्शन है उनको अलील कहा जाता है। तो ये आई कलर की जीन है जिसके अंदर ब्लैक आई और ग्रीन आई के अलील है। ये जो है फॉर एग्जांपल हाइट का जीन है, तो यहाँ पे टॉल वाला ऑप्शन है, यहाँ पे शॉर्ट वाला ऑप्शन है। तो ये जो दो ऑप्शन है, दो अलील्स है, ऐसा कह सकते हैं। अब अलील के दो टाइप है, होमोजाइगस अलील और हेटेरोजाइगस अलील। तो होमोजाइगस अलील मतलब क्या? फॉर एग्जांपल फादर ने ब्राउन आई का ऑप्शन दिया, मदर के पास भी ऐसा एक ऑप्शन हो और मदर भी ब्राउन आई का ऑप्शन दे, तो दोनों ऑप्शन सेम है, तो उसको क्या कहा जाता है? होमोजाइगस अलील। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मदर से ग्रीन आई का ऑप्शन आया, फादर से ब्राउन आई का ऑप्शन आया, तो दोनों कैसे है? अलग अलग अलील्स है, तो उसको क्या कहा जाता है? हेटेरोजाइगस कहा जाता है। वापस से जो Chromosome होता है उसकी लोकेशंस, ऐसी लोकेशन जो प्रोटीन के लिए कोड करती है उसी को Gene कहा जाता है। तो Chromosome, Chromosome की पर्टिकुलर स्पेसिफिक लोकेशंस होती है हर एक Gene की। फॉर एग्जांपल ये आई कलर का Gene, हाइट का Gene, हेयर कलर का Gene, इंसुलिन बनाने का Gene, ऐसी अलग-अलग इंफॉर्मेशन होगी। और ये जो सारे जीन्स है उसके अंदर दो अलील्स प्रेजेंट होंगे। फॉर एग्जांपल आई कलर के यहाँ पे दो अलील्स प्रेजेंट है, ब्लू और ब्राउन।